हेलो फ्रेंड्स, आप सबका स्वागत है आज की इस वीडियो में। तो आज हम Dori और Pearls के साथ बहुत ही खूबसूरत और एकदम नया neck design बनाएंगे। तो आपका ज़्यादा टाइम ना लेते हुए हम शुरू करते हैं। तो उसके लिए सबसे पहले हम अपना नेक कट करेंगे। तो नेक कट करने के लिए मैंने ये बुकरम ली है, जिसे मैंने ऐसे डबल फोल्ड करके रख लिया है। अब हम इस पर अपने नेक की डायमेंशन को ड्रॉ करेंगे कि कितना चौड़ा और कितना लंबा रखना है। अब हम सबसे पहले नेक की चौड़ाई को मार्क कर लेते हैं ऊपर वाली साइड से। तो चौड़ाई मैं यहाँ पे चार इंच मार्क करूँगी, यानी कि टोटल हमारे पास नेक की चौड़ाई आठ इंच आ जाएगी। तो चार इंच को ना हमने ऐसे सीधा सीधा मार्क कर लेना है। तो ऐसे हमने नेक की चौड़ाई को तो मार्क कर लिया है। अब हमें नेक की गहराई को मार्क करना है। तो गहराई ऐसे मैं सीधे में मार्क करूँगी लगभग पाँच इंच। तो पाँच इंच को भी हम ऐसे ही सीधा सीधा मार्क कर लेंगे। तो ऐसे हमने नेक की डायमेंशन तो ड्रॉ कर ली है। अब हम इसके अंदर अपना नेक ड्रॉ करेंगे। तो मैं इसमें राउंड नेक ड्रॉ करूँगी। आप पहले हल्का हल्का मार्क करके देख लीजिए, जो भी मार्किंग आपकी बिल्कुल परफेक्ट आए आप उसे इस तरीके से डार्क कर लीजिए। तो ऐसे हमारा ये राउंड नेक ड्रॉ हो चुका है। अब हमने बाहर से एक्स्ट्रा बुकरम को भी ऐसे ही ड्रॉ कर लेना है, लगभग पौना पौना इंच। तो ऐसे हमारा ये नेक ड्रॉ हो चुका है। अब हम इसे अपनी मार्किंग के साथ साथ कट कर लेते हैं। तो हमारा ये जो नेक है ना, रेडी होने के बाद ऐसे आ जाएगा। अब हम इसे एक्स्ट्रा फैब्रिक के ऊपर पेस्ट कर लेते हैं। तो ऐसे मैंने नेक को एक्स्ट्रा फैब्रिक के ऊपर पेस्ट भी कर लिया है और इसको साइड से फोल्ड करते हुए ना यहाँ पे सिलाई भी लगा दी है। तो अब हमने इस पे पाइपिंग स्टिच करनी है। तो पाइपिंग ना हम नेक के इस साइड पे बिल्कुल बुकरम के किनारे किनारे पे स्टिच करेंगे। तो इसीलिए मैंने बुकरम के किनारे किनारे पे ना ये मार्क कर लिया है, ताकि हम अपनी पाइपिंग को आसानी से अपनी मार्किंग के ऊपर रख के स्टिच कर सकें। तो पाइपिंग रेडी करने के लिए मैंने ये और एक पट्टी कट की है। ये लगभग सवा इंच चौड़ी है पट्टी, और इस पे ना ये वाली Dori के साथ हमने पाइपिंग रेडी करनी है। ये Dori मार्केट में इजीली अवेलेबल है, पाइपिंग वाली Dori कहते हैं इसे। तो ऐसे पट्टी को उल्टा करके रखेंगे और ये Dori को ना इसके बीच में इस तरीके से लगाते हुए ना यहाँ पे बिल्कुल Dori के किनारे किनारे हमने सिलाई लगा लेनी है। तो ऐसे पाइपिंग हमारी ये रेडी हो चुकी है। अब हम इसे अपने नेक पे स्टिच करेंगे। तो नेक को इस तरीके से रखेंगे और Dori वाली पाइपिंग को ना, जो Dori है हमारी वो बुकरम के ऊपर आनी चाहिए इस तरीके से। और यहाँ पे ना, यहाँ पे हमें बिल्कुल Dori के किनारे किनारे सिलाई लगानी है अपनी मार्किंग के ऊपर ऊपर इस तरीके से। तो ये देखिए हमने Dori पाइपिंग को अपने नेक के ऊपर स्टिच कर लिया है। अब हम इस नेक को ना अपनी कुर्ती पे रख के पलटेंगे। तो ये मेरी कुर्ती है, कुर्ती को हमने ऐसे सीधा करके रखना है और नेक को इसके ऊपर हम ऐसे उल्टा करके रखेंगे। बिल्कुल सेंटर में एक रफ स्टिच लगाएंगे, उसके बाद बिल्कुल बुकरम के किनारे किनारे सिलाई।
तो ऐसे हमने बिल्कुल बुकरम के किनारे किनारे पे सिलाई लगा ली है। अब हम ये बीच वाले फैब्रिक को कट कर देंगे अपनी सिलाई के साथ लगभग एक एक पैर का मार्जिन लेते हुए। तो अब हम यहाँ पे छोटे छोटे कट्स भी लगा लेंगे। तो ऐसे कट्स भी हमारे लग चुके हैं। अब हम इस नेक को ना पलट लेंगे। तो ऐसे पाइपिंग को बाहर की तरफ निकालते हुए ना नेक को हम अंदर की तरफ ऐसे पलट लेंगे और बिल्कुल पाइपिंग के किनारे किनारे पे ना एक किनारे की सिलाई लगा देंगे। तो ऐसे हमारा ये नेक रेडी हो गया है पाइपिंग के साथ। यहाँ पे हमने किनारे की सिलाई भी लगा ली है। अब हमने इसके नीचे ना डोरी वाले पैचेस स्टिच करने हैं, तो चलिए वो रेडी कर लेते हैं। तो उसके लिए डोरी को मैंने पहले से तैयार करके रखा है। तो अब हम इस डोरी से ना अपने पैचेस रेडी करेंगे। तो आपकी ये जो एक डोरी है ना वो बीस इंच लंबी होनी चाहिए कम से कम। तो अब हम एक इंच चौड़ी एक टेप लेंगे। आप यहाँ पे किसी भी टेप का यूज़ कर सकते हैं। इसे लगभग दो ढाई इंच ना हम इस तरीके से कट कर लेंगे। यहाँ से ऐसे टेप का एक पीस लेंगे और यहाँ पे मशीन के ऊपर ही ना हम इसे ऐसे पेस्ट कर लेंगे। इसकी जो चिपकने वाली साइड है ना वो आपको ऊपर की तरफ रखनी है ऐसे। अब हम एक डोरी लेंगे और इसे इस तरीके से राउंड में ऐसे घुमाएंगे। इस तरीके से थोड़ा सा घुमाते हुए ना बिल्कुल टेप के सेंटर में ऐसे रखेंगे इसे और इसके आसपास ना हमने डोरी को ऐसे घुमाते जाना है, बिल्कुल साथ साथ टाइट टाइट इस तरीके से। तो ऐसे हमने ना इससे एक पैच रेडी करना है बहुत ही खूबसूरत। तो टेप के ऊपर ना ये वाला पैच आसानी से रेडी हो जाता है। बाद में हमने इसके ऊपर सिलाई भी लगानी है। तो ऐसे टेप के जितने हमने इस पर रोल दे लिए हैं चार पांच, अब हम इस टेप को ऐसे निकाल देंगे। पहले हमने डोरी को इस तरफ से घुमाया है ना, अब हमने ये जो बची हुई डोरी है ना इसे हमने इसके ऑपोजिट साइड यानी कि इस तरफ से घुमाना है ऐसे। तो ऐसे ही टेप का एक छोटा सा पीस फिर से लेंगे और इसे यहाँ पे पेस्ट कर लेंगे इस तरीके से। ऐसे डोरी को हम घुमाना शुरू करेंगे यहाँ से। तो ऐसे हम डोरी को थोड़ा सा घुमा के टेप के बिल्कुल सेंटर में रखेंगे और इसके आसपास पूरी डोरी को ऐसे ही घुमा लेंगे।
तो ऐसे डोरी से हमने अपना पैच तैयार कर लेना है, एक बड़ा पैच और एक छोटा पैच, इस तरीके से। अब हमने ना इनके बीच में यहाँ पे एक सिलाई लगा देनी है ताकि ये खुले ना। इस तरीके से हम सिलाई लगा देंगे। तो ठीक ऐसे ही हमें अपने सारे पैचेस तैयार कर लेने हैं। तो चलिए एक और पैच मैं आपको तैयार करके दिखा देती हूँ। उसके लिए मैंने ऐसे टेप को पेस्ट कर लिया है और डोरी को ऐसे घुमा के ना बिल्कुल टेप के सेंटर में इस तरीके से रखेंगे और इसके आसपास डोरी को घुमाते जाएंगे। तो ये हमारा छोटा वाला पैच ऐसे तैयार हो गया है। अब हम इस टेप को निकाल लेंगे और यहाँ पे दूसरी टेप को पेस्ट करेंगे और उस पर बड़ा वाला पैच तैयार करेंगे। तो एक तरफ से तो हमने डोरी को घुमा लिया और यहाँ पे एक टेप पेस्ट कर ली है। अब हमने दूसरी साइड से ऐसे इसको इस तरफ से किया ना, इसे हमने उसके ऑपोजिट साइड से ऐसे फोल्ड करना है और ऐसे ही ये वाला पैच भी तैयार कर लेना है। बहुत ही खूबसूरत हमारा ये वाला डिज़ाइन तैयार होगा। तो आप ये मेरी वीडियो एंड तक देखें। तो ये देखिए ऐसे हमारा ये दूसरा पैच भी तैयार हो गया है। अब हमने यहाँ पे भी सिलाई लगा लेनी है। तो ऐसे हमने अपने सारे पैचेस तैयार कर लिए हैं। अब हमें ना इनकी टेप को पीछे से रिमूव करना है। तो टेप को ना हम सेंटर से इस तरीके से, ये पेपर टेप है, आसानी से फट जाएगी, इस तरीके से निकाल देंगे। आपने सेंटर से टेप को निकालना शुरू करना है, किनारी से नहीं। तो बिल्कुल ऐसे ही हमें अपने सारे पैचेस की टेप को रिमूव कर लेना है। तो ये देखिए हमने अपने सारे पैचेस की टेप को ना पीछे से रिमूव कर दिया है। अब हम इन पैचेस को ना अपनी कुर्ती पे रख के स्टिच करेंगे। तो ऐसे हमने जो पैचेस रेडी किए हैं ना, उन्हें इस तरीके से नेक के नीचे रखेंगे हम। पहले हम ये वाली सिलाई के ऊपर सिलाई लगा देंगे सीधी सीधी, और उसके बाद इसके सेंटर में ऐसे और इसके सेंटर में ऐसे। ऐसे हमने इन पैचेस को ना पक्का कर लेना है सिलाई लगा के अपने नेक के नीचे। तो ये देखिए हमारा ये एक पैच ऐसे स्टिच हो गया है और देखिए कितना खूबसूरत लग रहा है। ऐसे ही हमने अपने सारे पैचेस ना नेक के साथ साथ इस तरीके से रखते हुए ना यहाँ पे स्टिच कर लेने हैं। तो अभी मैं आपको सारे डोरी वाले पैचेस स्टिच करके दिखाती हूँ। तो ये देखिए सारे डोरी वाले पैचेस मैंने नेक के साथ साथ ऐसे स्टिच कर लिए हैं और देखिए कितना खूबसूरत लग रहा है हमारा ये neck design. तो अब हमने क्या करना है, इनके सेंटर में ना यहाँ पे ये वाइट कलर के हाफ पर्ल ना फैब्रिक ग्लू के साथ पेस्ट कर लेने हैं। आप यहाँ पे अपने अकॉर्डिंग कोई भी पर्ल पेस्ट कर सकते हो। मैं ये वाइट कलर के पर्ल यहाँ पे पेस्ट कर लूँगी। ये फैब्रिक ग्लू ना धोने से भी नहीं उतरती, तो आप बिना टेंशन के इन्हें पेस्ट कर सकते हो इस तरीके से।
तो ये देखिए हमारे ये सारे पर्ल यहाँ पे पेस्ट हो चुके हैं और ये सूख भी चुके हैं। देखिए कितना खूबसूरत हमारा ये neck design बन के तैयार हुआ है डोरी वाले पैचेस और Pearls के साथ। तो आप भी ये वाला neck design अपनी कुर्ती पे ज़रूर ट्राई करें, बहुत ही खूबसूरत लगेगा। तो अगर आपको मेरा ये डिज़ाइन और मेरी ये वीडियो पसंद आई हो तो इसको Like और शेयर ज़रूर कीजिए, चैनल को Subscribe ज़रूर कीजिए। तो चलिए नेक्स्ट किसी और डिज़ाइन के साथ मिलते हैं। Till then bye bye.